नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी कवी के नियूस पर मैं हूँ आपके साथ चेतन पाथा चीन और पाकिस्तान भारत को कितनी भी आके दिखा लें लेकिन भारत के वीर और जाबा सेनेक उने हमेशा सबक से खाने के लिए आगे रहते हैं तीनो सेनाओं के पास अपना दमखम दिखाने के लिए मजबूत हत्यार तो हैं लेकिन अब पडोसी देशों के नापाक मनसूबों को नाकाम करने के लिए वायू सेना के बेडे में पहले स्वदेशी अटैक हेलिकॉप्टर LCH Light Combat Helicopter को जोदपुर में तैनाद करने की तैयारी है तीन अक्टूबर को जोदपुर में Light Combat Helicopter को वायू सेना में शामिल किया जाएगा पीम मोदी, रख्षामंदरी राजनात सिंग और NSA अजीट डोबाल एक भी मौकार दुश्मन को नहीं देना चाहते कि वो हमारे देश की तरफ आँख भी उठा कर देख लें इसलिए एक के बाद एक तीनों सेनाओं को मजबूत करने का काम सरकार कर रही है वायुसेना के बेड़े में बेहदी एडवांस अटेक हेलिकॉप्टर अपाचे और कई शक्तिशाली विमान पहले ही शामिल हो चुके हैं और अब पहले स्वदेश्थी अटेक हेलिकॉप्टर का शामिल होना वायुसेना को और मजबूत करेगा पियम मोदी के अधक्षता वाली सुरक्षा की कैबिनेट कमेटी ने इसी साल मार्च में पंद्रा सुदेशी लाइट अटेक हेलिकॉप्टर खरीदने की मन्जूरी दी थी 3387 करोड में ये हेलिकॉप्टर HAL से खरीदे गये हैं इनमें से 10 हेलिकॉप्टर वायुसेना के लिए हैं और 5 थल सेना के लिए चलिए अब आपको इस हेलिकॉप्टर की खूबियों के बारे में बता देते Light Combat हेलिकॉप्टर यानि LCH हेलिकॉप्टर का वजन करीब 6 टन है जिसके चलते ये बेहद हलका है जबकि अपाची का वजन करीब 10 टन है वजन कम होने के चलते ये High Altitude Area में भी अपनी मिसाइल और दूसरे हत्यारों से लेस होकर टेक आफ और लेंडिंग कर सकता है LCH अटेक हेलिकॉप्टर में फ्रांस से खासतोर पर ली गई मिस्ट्रल एर टू एर यानि हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल और हवा से जमीन पर मार करने वाली मिसाइल लग सकती है LCH में 17 mm के बारा बारा रॉकेट के दो पैड लगे हुए हैं इसके लावा LCH की नोज यानि फ्रंट में एक 20 mm की गन लगी हुई है जो 110 डिगरी में किसी भी दिशा में घूम सकती है पाइलेट के हेलमेट पर ही कॉक्पिट के सभी फीचर्स डिस्पले हो जाते हैं LCH स्वदेशी अटेक हेलिकॉप्टर को कारगिल यूद के बाद से ही भारत ने तयार करने का मन बना लिया था क्योंकि उस वक्त भारत के पास ऐसा अटेक हेलिकॉप्टर नहीं था जो 15-16,000 फीट की उचाई पर जाकर दुश्मन के बंकर्स को तभा कर सके हालाकि इस प्रोजेक्ट को 2016 में मन्जूरी मिली एरफोर्स लाइट कॉमबेक्ट हेलिकॉप्टर का एक स्वाडन जोधपूर एरबेस पर तैनात करने जा रहा है LCH हेलिकॉप्टर को जोधपूर में इसलिए तैनात किया जा रहा है ताकि पुराने MI-25 और MI-35 को हटाया जा सके ये दौनों हेलिकॉप्टर रूस ने बनाये थे इनके एक स्वाडन को खत्म कर दिया गया अब बोईंग कमपनी का HH-64E अपाचे हेलिकॉप्टर तैनात किये गए है इस खबर में इतना ही आप क्या कुछ कहना चाहते हैं इस खबर पर कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए जुड़े रहें VK News के साथ